Everyone and welcome back to our channel Dream Dose. Guys, तो आज हम लोग बात करने वाले हैं इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो कि आप बी के करंट टॉपिक से जो भी रिलेटेड होगा मैं उन सारे टॉपिक को डे बाय डे लेके आऊँगी, जो कि आपका एक दिन में मैं कोशिश करूँगी कि मैक्सिमम पॉइंट्स उससे डील हो जाएं। तो आज जो आपके टॉपिक्स हैं वो आईसीसी वर्ल्ड कप 2019 से रिलेटेड है, जो कि हाल ही में हुआ है। हाल ही में मतलब एक साल बाद। अब इसके बाद जो होने वाला है वो चार साल के बाद, जैसा कि आप जानते होंगे कि जो भी आईसीसी वर्ल्ड कप होता है वो चार साल में ऑर्गेनाइज होता है, हर एक चार साल के बाद ऑर्गेनाइज होता है। जैसे लीप ईयर आता है ना चार साल के बाद, उसी तरह ये भी होता है। अब बात करें कि इसका जो कौन सा संस्करण है, आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने ट्वेल्थ जो संस्करण है वो लिखा है। हुआ कब है? 2019 में हुआ है। कौन से दो टीम के बीचों में ये लास्टली खेला गया था? तो ये इंग्लैंड और न्यूजीलैंड के बीच में खेला गया था। इनके जो विनिंग टीम है, जो भी जीता गया था उसमें काफ़ी ज़्यादा क्रिटिकल कंडीशन आ गया था, मतलब काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग था। वो इंटरेस्टिंग ये था कि दोनों टीम ने एकदम से बराबर रन बनाए, तो फिर क्या हुआ कि सुपर ओवर के थ्रू क्या किया गया, इन्हें विनर घोषित कर दिया गया। उसमें था क्या, तो जो सबसे ज़्यादा चौका बनाया होगा, फोर्थ जो रन सबसे ज़्यादा जो टीम ने मारा होगा उन्हें विनिंग विनर घोषित कर दिया जाएगा। तो वो इंग्लैंड थे जो विन किए थे। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला तो आज की क्लास से शुरू करते हैं, और उससे पहले मैं बता दूं कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe our channel to get more and more uh, notification and please like uh, our video. So thank you for liking this. Okay, चलिए। आयोजन जो था वो इंग्लैंड एंड वेल्स में हुआ था इसका आयोजन। अगर हम सॉन्ग थीम की बात करें, अगर थीम सॉन्ग की बात करें तो वो था स्टैंड बाय। क्लियर? ये भी पूछ सकता है, मैं भी पूछ सकता हूँ, तो आप मेरे अच्छे से याद कर लीजिए। अगर हम बात करें कुल टीम की, तो इसमें जो कुल टीम कितने पार्टिसिपेट किया था, तो कुल टीम टेन टीम ने पार्टिसिपेट किया था, दस टीम ने। मैचेस कितने हुए थे, तो इसमें मैचेस जो थे वो 48 मैचेस हुई थी। वहीं 2015 की बात करें तो 2015 में 14 टीम ने पार्टिसिपेट किया था। अब विजेता की बात करें तो विजेता यहाँ पे इंग्लैंड रही थी, और उपविजेता जो था वो कौन सा रहा था, तो न्यूजीलैंड रहा था। इंग्लैंड के अगर हम कैप्टन की बात करें तो इंग्लैंड के कैप्टन थे युगेन यूएन मॉर्गन थे इंग्लैंड के कैप्टन। और वहीं हम न्यूजीलैंड के कैप्टन की बात करें तो वो कौन थे, तो केन विलियमसन जो थे न्यूजीलैंड के कैप्टन थे। अगर हम बात करें जो भी पुरस्कार राशि दिया जाता है तो वो जो भी विजेता टीम थी यहाँ पे, मतलब इंग्लैंड को 28 करोड़ रुपया की दी गई। वहीं पे जो उपविजेता टीम थी जो कि न्यूजीलैंड थी उन्हें चौदह करोड़ रुपया का पुरस्कार राशि दिया गया। अब यहाँ पे बात करें मैन ऑफ द मैच, तो ये इंग्लैंड के जो बेन स्टोक्स थे उन्हें दिया गया मैन ऑफ द मैच. वहीं पे सर्वाधिक स्कोर प्लस शतक की बात करें तो रोहित शर्मा को दिया गया। सर्वाधिक स्कोर इन्होंने बनाया कितना, तो इन्होंने 648 रन करके बनाया, और उन्हीं से बस एक रन कम, मतलब डेविड वार्नर जो थे जो कि ऑस्ट्रेलिया के थे उन्होंने छः सौ सैंतालीस रन बनाया, लेकिन रोहित शर्मा ने इनसे एक रन ज़्यादा बनाया और ये इन्हें मिल गया।
वहीं सर्वाधिक विकेट की बात करें तो सर्वाधिक विकेट जो थे वो किसने लिया था, तो मिशेल स्टॉक ने लिया था जो कि ऑस्ट्रेलिया के थे। अगर सबसे ज़्यादा छक्का की बात करें, सिक्सर्स की बात करें तो वो लिया था योगेन मॉर्गन ने, मॉर्गन ने लिया था। आप फिगर में भी ऐसा देख सकते हैं कि योगेन मॉर्गन ने लिया था और कितने सिक्सर्स मारा इन्होंने, तो बाईस सिक्सर्स मारा। वहीं चौका की बात करें तो रोहित शर्मा ने मारा। वहीं हम बात करें जो थर्टीन संस्करण होने वाला है, मतलब तेरहवां संस्करण, वो कहाँ पे होने वाला है, पहले भी बात कर चुके हैं वीडियोस के स्टार्टिंग में, वो हमारे इंडिया में शुरू होने वाला है। तो इन सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है वो ये होने वाला है कि जो तेरहवां संस्करण वो कहाँ पे होने वाला है, वो हमारे इंडिया में होने वाला है। अगर हम ये बात करें कि जो गोल्डन बैट्स अवार्ड था वो किसे मिला था इसमें, तो गोल्डन बैट्स अवार्ड था वो मिला था रोहित शर्मा को, जो कि इंडिया के टीम के हैं। वहीं बात करें कि फाइनल मैच का जो आयोजन स्थल कौन सा था, तो मतलब कहाँ पे हुआ था ये, तो वो हुआ था लॉर्ड्स क्रिकेट स्टेडियम, जो कि कहाँ पे है, तो लंदन में है। एक और चीज़ हम याद कर सकते हैं कि जो भी ट्रॉफी था उसका वेट कितना था, तो ट्रॉफी का जो वेट था वो 10 किलोग्राम का था। अगर हम प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट की बात करें तो वो किसे मिला था, तो केन विलियमसन को मिला था प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट का। अब यहाँ पे बात करें कि सेमीफाइनल में कौन-कौन से आ, टीम गई थी, तो सेमीफाइनल में थी इंडिया, आ, आपका ऑस्ट्रेलिया, फिर आपका न्यूजीलैंड और एक था आपका इंग्लैंड। इसे कैसे भूल सकते हैं, विनर टीम है, ठीक है। तो India, Australia, New Zealand and England, ये आपके चार टीम थे जो कि सेमीफाइनल में थे। इंडिया को हराया किसने, तो इंडिया को हराया न्यूजीलैंड ने, कितने रन से, तो अठारह रन से, अठारह, एटीन रन से। सो, इतने आपके यहाँ से इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आ गई, इंपॉर्टेंट चीज़ें आ गई जो कि आपके पूछे जा सकते हैं एग्जाम में। टू द पॉइंट हर एक चीज़ें हैं, कौन सा थीम था, कौन सा क्या है, कौन सा उपविजेता रहा, मैन ऑफ द मैच किसे मिला, मैन ऑफ द टूर्नामेंट किसे मिला, golden bats award, golden bats, golden ball, ball किसे मिला, ऐसा करके कुछ भी याद रखिएगा। जो गोल्डन बॉल अवार्ड था वो 2015 में भी मिसल को ही मिला था और 2019 में भी मिसल को ही मिला। फिगर में भी आप ऐसा दिया हुआ होगा, आप देख सकते हैं। सो, यहाँ से इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, अगर आप इतना कुछ याद कर लीजिए तो शायद ही कुछ होगा जो छूट जाएगा, जो भी मैंने बताया। So guys, hope you like this videos and thank you so much for watching this. Thank you once again.